नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि डीवी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डीवी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए, और डीवी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यहां भी डिसकस करेंगे कि डीवी कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, डीवी एक ब्रैंड नेम है, डीवी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन कॉलेकेलसिफेरॉल 60,000 इंटिनाशनल यूनित होता है, विटामिन D3 को कॉलेकेलसिफेर के नाम से भी जाना जाता है, डीवी कैपसूल का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है, विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि व वज़ा से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है हमारे शरीर में दातों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन दी भी बहुत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता ह और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है, जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़से धीरे-धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं, हड्डियां कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्राक्चर हो सकता है कैल्शियम और विटामिन दी की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है, या लंबा समय लग सकता है, बच्चों में कल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइथ भी कम रह सकती है, और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है। रहने की समस्या हो जाती है किड़नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्टर डीवी कैपसूल को लेने की सला दे सकते हैं मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है क्यो दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो सही डोज में दीवी कैपसूल को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में दीवी कैपसूल की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन यदि किसी व्यक्ति को DV कैपसूल को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए. ज्यादा डोज में DV कैपसूल को लेने की वज़े से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है. अब हम डिसकस करेंगे कि DV कैपसूल को कैसे लेना रेकमेंडेट होता है. DV कैपसूल को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है DV कैपसूल को दूद या पानी के साथ लिया जा सकता है लेकिन DV कैपसूल को शाम के समय दूद के साथ लेना ज्यादा अच्छा होता है आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर डीवी कैपसूल को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और 8 सब्ताह तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको डीवी कैपसूल को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि डीवी कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डीवी कैपसू और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई दोज में विटामिन D को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए DV कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका DV कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।